हेलो गाइज वेल्कम बैक तो माई चैनल दर्ट स्वार कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं सब बहुत अच्छे मैं बहुत अच्छी हो और आप सभी को मेरी तरफ से होली की बहुत बहुत शुक्तारना है हैपी होली तो आल अफ माई यूटूब फैमली सो चलिए शुरुवात करते हैं आज होली के दिन से तो फर्स्ट अफॉल मैंने वियर कर लिया है होली मैं सोचरी इस पर पहन लूँ मतलब खेल लूँ पहन के यहां सारी चीज़े हो गई है वेडी तो कलर को कुछ इस तरह से मै विद्या ऐसे आंद्ध सब्सक्राइब गली कि अपने कि न म्हीं गा दिंहичा यह है ओष्ड कोला मने करते हमें कि गएkal ओद रहें हैं पर दिम्यक्स कशने रहें हैं यहां साहिटी कर तो हमलं क्या मैं कि खेलें पारा यह झांड खेलें कन दों खेल। तो अभी को उसके फ्रेंड्स लेके चले गए हैं और मेरे हमी कहां से भी आ गया है फोन की आ जाएं तो बस खाना खाले क्योंकि अगर कलर कलर हो गया तो खाना भी नहीं अच्छा लगेगा तो मैंने बनाई है मतर पनीर और पूरियां और यह सारे दिखें तो यहां सारी है फास-फास से खाना और फिर चलते हैं मम्मी क्या वहां चलके खेलेंगे फूली को और फाइनली हम मम्मी के घर पहुच गया है और जाते ही हमें जो सब ने मिलके रंगा है मुझे तो यह केर में होरा सब मेरे ही इंतिजार में बैठे थे और मुझे अवी और नाशा को सब ने मिलके कलर कर दिया है क्योंकि सब और लेडी पहले से ही हुली खेल चुके थे और हम लोग कोरे कोरे पहुच गया थे तो उन्होंने मिलके हमें बहुत अच्छे से कलर लगाया सब ने मिलके कि इतना मसा थे उन्हारा है तूने हबाबे भंग में जाया तुकना थे उन्हारा है आँको से मिलके जाया मालं भी थाद आपी तुरी थीगों नमी होगे उच्छी देश में में रहके भी होगे तो अजुपनों विचे कारी छोग ने जे मारी तो सिदी कारी छोगे तो आपी नमार बें रहके पर आप आप्नों लिखे यहां मम्मी के अपार्टमेंट वालों के साथ जम कर हुली खेलने के बाद हम गया घर अबी का हाथ थोड़ा सा जल गया था इस पटाके से बैक में निकल के तो फिर हम घर जाके कपड़े चेंज किये हैं उसको दवा लगाई है अभी जा रहे हम अपनी दादी के घर येस और यहाल हुआ है मेरा सॉरी प्लीज कोई भी कुछ भी गलत मत बोलना का ब्लैक कलर लगा दिया था सबने मिलके और वहां पे भी हुली खेलने के बाद हम आके घर पे सो गय थे बहुत अच्छी नीद आई उसके बाद शाम को बहुत अच्छा सा कुछ खाने का मन था तो हम लो पुली के ओफर चल लेते हैं बहुत अच्छे अच्छे तो मैंने सुचा कि चलो थोड़ा चेक आउट करते हैं जब यहां तक आई ही गये हैं तो कुछ देख लेते हैं वाव अच्छे लग रहे हैं थोड़ी बहुत अच्छे लगए जाता नहीं वीडियो बना रही है नाइशा विसली मैं शॉपिंग कर रही हूं तो वीडियो नाइशा बना रही है और मुझे नाइशा के लिए टी-शिर्ट्स देखनी थी तो काफी अच्छे अच्छे टी-शिर्ट्स हैं नाइशा के लिए यह देखिए वो ब्लॉग बनाए और आए ना खुद ऐसा कैसे पॉसिबल है अच्छे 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 वो बनाए और आज है भाई दूज होली का भाई दूज यस तो आज सभी लोगों को मेरी तरफ से हैपी भाई दूज और अभी है दोनों लोग जो भाई दूज इनको मनाना है अच्छे अच्छे वोगों के उठे हुए हैं फिलाल अभी वो फ्रेश फ्रेश होंगे तब हम सेलिबरेट करेंगे भाई दूज को और मैं आपको बताना चाह रही हूं जो मैरे रजगुले खराब हो गया थे तो अब इतना सारा रजगुले खराब तो मैं फेक तो सकती न मैं जो विल गया तो ऐगर पढ़िओगी तो मैं डाल दूगी चाहर लिंक तो उस ही सुह मैंने बना लिए है छे तो मैंने रजगुले ऐसे मेरा शार मेने गुल एकर बना कर साट रिजकुले में ऑर खाने भी बहुत ज्यादा यम्म霍 हो गया क्या चाहितला होगा है आब औ तो उसके साथ जो मेरे रजगुले घुल गये थे उनको भी खाया जा रहा है यह देखे तो यह बहुत टीस्टी बन गये हैं और वह क्यूंकि प्योर खोय का था और यह मैंने पाउडर से बनाया है तो क्यूंकि वह खोया है तो उसके साथ भी अच्छा लग रहा है और इस तर तो यही मैं आपके साथ शेयर करना चारी हूँ कि कोई भी चीज को वेस्ट नहीं करना चाहिए उसमें भी मैंने बहुत सारी चीज़े डाल के बनाई थी बहुत मेनत करी थी तो उसके साथ के साथ मैंने उसको वेस्ट नहीं होने दिया है और ऐसे करके खा रहे है तो बहुत और ज्यादा यमिया लग रहा है ये तो जो मैंने वोरस गुले बनाये थे नाशा बिल्कुल भी नहीं खा रही थी क्यों नहीं खा रही थी वो वाले वो अच्छे नहीं दमों जाके मिल्ट हुए और अभी जो बनाया वो अच्छे थे अच्छे है ना आङ दिमाग लगाए कि कैसे हम रिऊस कर सकते हैं और फिलल अभी देखा आपने ये ऐसे बन के भूम रही है अभी इसको रेडी होना है और अभी भी रेडी हो रहा है पिर करेंगे इनका भाहिदूज ये लोग अपने में मतलब यह लोग आप भाइदूज करेंगे और मेरा तो कुछ नहीं है बहुत सारी चीज़े बनाने को अभी भी रखी है मैंने दाल भी गो दी थी दही बड़े के लिए तो सोच रही हूं दही बड़े बना लू और आज भी फेस्टिबल है भाइदूज है उसमें मैंने सारे रख दिया यह है घर की गुजिया और घर के रुजबले तो यह घर पे बने हुए घर के रखे थे तो मैंने बाहर से कोई भी मिठाई नहीं मंगाई है और इसी से ही नाशा अपना भाइदूज कर लेगी क्योंकि घर पे जब इतना माटेरियल है तो बहार से मंगाने का क्याज हो रहा थे दोनों लोग रेडी हो गए और बस तैयारी हो रही है इनकी आपस बंती तो है नहीं कि तो कैसे भाइदूज कर रहा है यह यह लोग जानते है फिलाल चलिए टीका लगवा देते हैं अधिक कलर से रोली से नाशा टीका लगा दे रही है तो देखो कैसे गुस्से से बनाए हुए है एला रेड लगा उस पर यलो लगा दे रहा ठीक है थोड़ा आईसे ने इसे लगा आईसे करके सिट अचका अच्छाण में ने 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 यह रहा हमारा लांच पालक पनी राइसन यह मैंने बनाया लच्छा पराठा तो यह जो बैटर रखा हुआ था गुजिया वाला उससे मैंने लच्छा पराठा बना लिया है अभी है दही बड़े बनाने का टाइम तो डाल को मैंने बहुत अच्छे से मिक्सी में ग्रैंड कर लिया है और उस पर मैंने मिला लिये काजू एंड बादाम एंड जीरा पाउडर और इस तरह से पानी को हाथ में लगा लगा के बहुत आराम से बन जाते हैं दही बड़े कुछ लोग बहुत सोचते हैं कैसे बनाएं कैसे बनाएं मैं तो बहुत आसानी से और यह देखिए कितना परफेक्टली दही बड़े का शेप बनके निकला है और अगर आपको हाथ से बनाने में दिक्कत हो रही है तो इस तरह से आप इस स्पून से भी बना सकते तो कुछ लोग वैसे पकोड़ियों की तरह निकाल देते हैं दही बड़ों को वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है मुझे दही बड़े जैसे होते हैं वैसे ही पसंद है और यह देखिए यह भी अराम से निकल गया है फिलाल से अच्छा मेरे हाथ से बन गया था तो आसानी से बन जाते हैं स्पून से वह तो मेरे तो दही बड़े बहुत परफेक्टली बन गये है और इस तरह से आपको हाथ में पानी लगा लगा के जब अब पानी लगा लेते हो तो बिल्कुल भी यह दाल चिपकती नहीं आपके हाथों में बहुत अच्छे से इजली नि यहां पे मेरे गोल गोल दही पड़े होके है रेडी देख सकते आप और बहुत असानी से बन जाते हैं तो इंको बहुत दीमी दीमी आंश में पकाना है जिसे अंदर तक बिल्कुल अच्छा से पक जाए और ड्राइफ रूट्स जो डालने से बहुत अच्छा सा क्रण्च आता है एक दम प्लेन प्लेन नहीं देखा बहुत अच्छा से क्रंची लगते हैं तो इसलिए मैं नहीं ब अच्छा लगता है खर मेरे आत किसी को भी नहीं पसंद आ किसमेस का टेश इसलिए मैंने नहीं डाला है तो उससे जो खट मिटा टेश आता है कि पामीठा वह बहुत अच्छा लगता है तो यह है एंड अभी इसको बस निकालना है गरम गरम ऐसे ही और ऐसी निकाल के सारा पानी राएंगे इस तरह से बंदकर ढ़िए जिससे बिल्कुल सौफ्ट हो जाएं जब आखी डालना होगा तो बिल्कुल पानी से निकालके में दही में लाild होने राइडी होने वाले मेरे बड़े गऊणी जीरा अध्रा औ रहे मेच च्टनि के बना तब यह बनेगे हमारी खटी चथनी आने सारी चीजे तया टाली दही यह रहे मेरे बड़े इंबली के चथनी धन्या के चथनी जीरा पाउडर लाल मेश पाउडर और यह रहा चाटमसाला तो चलिए प्रेपार कर के हैं दही बड़े को सबसे पहले मैंने लिया है तही बढ़ों को कुछ इस तरह से पानी में भीगो के मैंने पहले रख दिया थे अब इसमें डालेंगे ठंडी ठंडी हमारी तही पूरा अच्छे से इसको यह डाल देंगे अब इसके पर डालेंगे इसके ओपर डालेंगे हमारी साट वाली चटनी इमली की चटनी सारी तो इसके ओपस अब अपनी खट्टी वाली चटनी और इसके ओपर डाल देंगे बुना हुआ जीरा यह अब डालेंगे जाट मसाला और डालेंगे लाल मिच पाउदा यह हो गया हमारे दही बड़े टेस्ट कराते हैं अभी से कैसे बने हैं यह लो खाव मैं लाइब दिखाना चाहा रहे हैं आपको कैसे बने दाइबड़े यह एक नमबर गुझे पलके दाइबड़े अच्छे नहीं लगता है यह खाता नहीं दाइबड़ा इस बने हैं यह खाता हैं इसमें थो बने इच्छा आपको यह था है इसमें अच्छा है यह थार्णी ना विटी चट्नी डाली है मिटी चट्नी के सोदारा है मिली बाली हैं आए खलागँ लड़ की गुद और कर média